अवर सब्जेक इस वोटर रिसोर्स मेनेजमेंट तुड़े आवर चेप्टरी स्टोरेज वर्क्स एंड आवर टोपिक इस कंट्रेक्शन आप ग्रेविटी डेम और तैप्स आप अर्थन डेम तो आपने पहला कंट्रेक्शन आप ग्रेविटी डेम विसे डिसकस करशू के भारसित बंदनू बानकाम तो तेमा थान तबबके थाई चे डेवजन अपजी स्टीम फ्लो नदीन अप्रवान डेवजन करिने था है फाउडेशन प्रिपरेशन प्रेशन प्रेशन टेवान करवो ने राट कंट्रेक्शन ओडेम बंदनू बानकाम करेने ना उड़ दैवर्जन अब दी श्टीम फ्लो कॉंक्रिटिंग अप्डी डेम देम केंनोट बी डन इन वोटर देर्फोर बिफोर स्टाट अप्टॉक्षान अप्डेम अपरे करवानूँ होई त्यारे पानी होई त्यारे सक्किया नथी यदले आपणे पानीने छे इबीजी बाजु डाइवड करवू करे छे तो आपरे बानकाम करी सकिये छे अने बनित्यां सुधी कंट्रक्शन छेई ड्राइ कंडिशन मा थाई ते अगतिनू छे टू स्टेज अब कंट्रक्शन बन्दूनू बानकाम छेई भी भागमा करीए अपरे इतले के जो नदी नी खेण आपरे पोडी होई तो बन्दू बानकाम छेई ने भी भागमा करीए अपरे प्रफम स्टेज मा नदीना अर्था भागमा कोफ़ण डेम बन्दूना भी यानि न नदीना प्रवान छे नदीना सामे की नरतर फ्रवा मा मावे छे त्यार बाद कोफ़ण डेम माथी गेरयला भागमा डेमनू जरूरी होचे इस दिआ बानकाम करवा मावे अने बंध मा नीचे न भागे छे बाको राइकले स्लुस्पन राखवा मा आवे छे If the outlets are not there in the contraction portion, the flow is passes over the contraction portion itself लेके त्यारबाद भागे ना भागने कोफर देम वरे घेरवा मा आवे छे ते वक्ते नदीनो परवा प्रस्वम स्टेट दर्म यान बादिला देम तरफ भागे छे जेथी पानी छे, इस स्कोरिंग स्लुस्पन राखवा निकडी जाई So this is a कोफर देम contraction of the divergent tunnel, लेके divergent tunnel बनावी ने The geological condition and the topographical condition are favorable The divergent tunnel may be contraction in either of the event to diver the entire river flow Around the dam site लेके जारे नदीनी खीन साक्ड़ी वोई यारे खीननी बाजवी आपडे बोगडू बनावा मा आवे छे अने नदी मा एठर वास मा कोले छे अने नदीना प्रवाने आपडे बोगड़ा मा वरवा माटे बनना स्थर नी उपर वास मा कोफर देम बनावा मा आवे छे our stream side downstream side copper dam upstream side copper dam foundation expression and treatment इलेके पाईो तेयर करवो तारोग surface is suitable clean इलेके पाईो तेयर करवा माटे आपरे सपाटीचे ने साब करवी its consistence of revealing the entire loose rock and the overburdened up to the bedrock सपाटी पर्थी, माटी, loose material and the soft rock वगरे बदाई दूर करवा the final rock surface usually step in the order to increase the fictional resistance of the foundation against sliding force पायना सपाटी माँ पगत्या बनावा जथी डेमनो सरकराण औरोध वदे अने चोथू छेई ग्राउंटिंग करू डेमनो पायो तैयर करवा माटे नदीना पठ माथी loose material पोचा खरको वदेरे छे आपरे खोदी ने दूर करवा माँ आवे छे जो ब्लास्टिंग करवा माँ आवे तो नीचेना नकर खरकने नुकसान नो थाई तेनी आपरे खुबच काजी लिवी पड़े छे पाया ना भाग माँ पोगे थानी रेचिना करवा माँ आवे छे पाया नुँ shear strength होदारवा तेमा जिलिकेज घटावर आपरे ग्राउंटिंग करवा माँ आवे छे थाईपस अब ग्राउंटिंग डबाणफ एधर आव्ड है ग्राउंटिंग आपरे भीया प्रकार होचे लोच प्रेसर ग्राउंट्ब आपाइः प्रेसर ग्राउंटिंग अने इसो इना आधरनदा वीयवापर कार छे Consolidation Grounding अने Curtain Grounding Consolidation Grounding अपरे दिसकस करिए Consolidation Grounding is done to improve the characteristics of the foundation rock and to increase its strength Consolidation Grounding is done on the entire base area of the dam shallow holes called B holes are drilled through the foundation rock usually on the grid pattern एटले के आ Consolidation Grounding छे निचादबान वारू Grounding छे आप्रकानू Grounding छे पायना करकोनू ददी करण करी तेमा strength होदारवा माटे करवा माँ आवे छे आप्रकानना Grounding माटे ना वोलने आपने B hole केवा माँ आवे छे बरकानू के आप्रकाना Grounding पाया ना भाग मा 3-15 मीटर उन्डा अने 12-30 मीटर ना स्पेसिंग ना ग्रेड पेटेन मा ड्रिल करवा मा आवे छे आ गोल साब करवा माटे वराफर्ती आपने चोकू पानी आने हवानों मारो चालो करवा मा आवे छे आ गोल मा नीचा दबाने यलेके टान्सवोसी 400 किवन निटर मारो पार मीटर स्क्वेर ग्राउंड इन्जेक्ट करवा मा आवे छे second type is कल्टेन ग्राउंटिंग यलेके परदी ग्राउंटिंग और हाई प्रेसर ग्राउंटिंग करवा मा आवे छे The purpose of the curtain grounding is to reduce the uplift pressure on the dam. It also helps in reducing the seepage to the foundation. The holes having a spacing of 4.5 to 7.5 meter depending upon the nature of rocks. The holes are usually vertical but sometimes they are inclined. आप्रकानों ग्राउंटिंग छे ने डेमना हीलनी आगर परदी रची ने लिकेज अटकाव माटे करवा मा आवे छे परदी ग्राउंटिंग थी डेमना तड़िये आपने अपली प्रेसर मां घटारो आवे छे डेमना हीलनी आगर 4.5 to 7.5 meter spacing वर्टिकल के त्रासा ड्रिल करवा मा आवे छे आ ओल ने आपने ए ओल कहे छे आ ओल साब करे ने तेमा उच्छा दमाने ग्राउंट इंजेक्ट करवा मा आवे छे इलेके हाई प्रेसर ग्राउंटिंग त्यार बाल आओल वचे बीजा अओल ड्रिल करी त्रासा ड्राउंटिंग करी देवा मा आवे छे विद्यार्थी मित्रों आप्रे कांट्रक्शन आप्रे ग्रेविटी डियम न त्यबक्का वार डिवर्जन न स्टीम फ्लो फाउंडेशन प्रिपरशन नी बात करी नाव ओवर नेक्स्ट टोपिक इस तैप्स आप अर्थन डियम एलेके माटी ना बंद ना प्रकारों तो एमा ब्य टेप ना आवे छे माटी ना बंदों रोल फिल्डेम्स औने हाईडोलिक फिल्डेम्स एलेके रोल करेला भरावनो बंद औने हाईडोलिक फिल्ड बंद रोल करेला भरावनो बंद मा त्रन प्रकार आवे छे फर्स्ट आवे छे होमोजीनियस इम्बेक्मेंट टाइप डेम यलेके समांग पाड़ा प्रकार नो बंद विजो आवे छे ही जोन इम्बेक्मेंट टाइप डेम यलेके विभागिय पाड़ा प्रकार नो बंद अन्य त्रिजो आवे छे ही डायाफ्राम इम्बेक्मेंट डेम यलाके डायाफ्राम पाड़ा प्रकार्णो बंद इन इस टाप डेम शुटेबल मटेरल इस टांसपर्णो प्रकार्णो बंद डेम बंद अन्य बंद ना स्थरो मा पाथरवा मा आवे छे इच लेवल इस स्प्रिंकेल विद वोटर और रोल विद रोलर तीकनेस अफ़ इच लियर इस 20-30 सेंटीमेटर इटले के दरेक स्थर उपर आपरे पानीनो छंटकाव करी अन्य रोलर वरे कुटाई करवा मा आवे छे अन्य दरेक स्थर नी जड़ाई छे इवीज थी 3 सेंटीमेटर जेटली होई छे थे छेल्च की होईचाई स्थर नी जड़ाई है की, इच सिर्द ब obviamente कावेचिछोतोर आप अउन्य में त missile कर भोह य바 К top पोटे हैं MooLI निच वट्ट भोटे ऊपट ना है रूफ États लफित नकीओ पूर दोटे है लाहन कल सितानी स्वित रीच। इटलेके आ बानकाम मटेरिलनुँ खोदकान छे वहन छे ने प्लेसिंग छे हाइड्रोलिक रीते थाई छे। पाड़ानी बने धार्यार मोटी पैपो लेके फ्लेम्स राखवा माँ आवे छे। अने बोरोपीट आगर फुदान करेला मटेरियल मा आपने पाणी भिर्वी अने सलरी ने पाइपो मा पॉम्प वोडे दाखल करवा मा आवे छे। आथी रगणो छे पाड़ानी सेंट्रेल लेल तरफ होए छे। माट्री ना जीना करणों छे ये कीनारा पासेने मोटा करणों छे पाड़ाना मजीर रफ जेमा धाई छे। आर एटमा छेने ये कुट्टाय करवा मा आवती नती। आवे रोल फेल्ड डेम मा आपड़े पेलो प्रकार होमोजीनियस इमेक्टमेंट टैप डेम नी आपड़े चर्चा करिये। इस टैप ओप डेम आर मेड ओप डी सेम टैप डी मटीरियल सच डेम इंप्रिवियस ओर सेम इंप्रियस स्विल्स। इड़ले के आ टैप ना बंधो छे माटी ना ते एकज प्रकार ना मटीयल ना बनेला होई छे। शच डेम इस बिल्ड वेंड ओनली वन टैप डेम स्विल्स। आ बंधना स्थड़े फक्त एकज प्रकार नी माटी ओछा खर्चे मर्ती होई त्यारे आपने आ टैप ना बंध बांधवामा आवे छे। आवा बंधो छे इम अची उचे ना होई छे। इस फिगर रिगरिंग दा ओमोजेनिस इमेकमेंट टैप डेम। इस अपवर साइड स्लोप इस केफ फ्लेट। लेके तेना उपपर ना वासनी बाजुए डार कोछो राखवामा आवे छे। ए ओरिजेंटल फिल्टर ओर दा रोक्टो टो टो बी प्लेस। मोडिफाइड ओमोजेनिस इममा ओरिजेंटल फिल्टर अथवर रोक्टो राखवामा आवे छे। जेथी अंतस्त्रवान उपर अंकोस आपने राखे सके और बाजुना डार पन सिधा राखे सकाई। नेक्स्ट टैपस इस जोन इम्वेक्वेंट टैप डेम। डेम is made of more than one type of material लेके विभागिये पाड़ा प्रकाना बननी आपने चर्चा करिये छे के आप्रकाना बन छे एक करता वदाल प्रकाना material नो बनने लोई छे मिडल ओप दी विच देर इस ए इम्प्रिवस कोर वोस्स साइड स्लोप इस टू जेम वन लेके वच्चे नो भाग छे यी आपने ओ पारकामिया कोर नो आवेली होई छे अन्ने बाजुनो डार छे इस टू जेम वन नो राखवाम आवे छे प्रिवस cell इस लोक दे ओन डार आईडर साइड अव दी कोर लिग कोर न बनने बाजु पारकामिया सेल अवेली होई छे इस लीमेज अव दी जोन टब आप इम्पेग्मेंट देम The permeable cell of the upstream gives the stability against the sudden drawdown of the water in the reservoir, while the permeable cell of the downstream acts as a drain and controls the federated line. The core part in the between prevents seepage. The त्रिजो प्रकार छे आपड़े डायाफ्राम टाइप इमेक्मेंट डेम इस टाइप अब डेम is made of permeable material and the middle is the thin डायाफ्राम अब दी इमपर्मियल मटेरियल लेके आ प्रकार नो बंद छे पार्गमियों मटेरियल नो बनेलो होई छे अने वचेनो जी भाग छे आपड़े इओ पार्गमियों मटेरियल ना पाटड़ा डायाफ्राम नो बनेलो होई छे डायाफ्राम इस made of the impermeable clay, cement concrete or the bestuminous concrete तेलेके जे आ डायाफ्राम छे इओ पार्गमियों माटी, cement concrete, bestuminous concrete नो बनेलो होई छे इब दो ओरिजेंटल ठीकनेस अब दी डायाफ्राम इस लेस देन 10 मीटर ओर दो हाइट अब दी डेम, इट इस कोल्ड डायाफ्राम टाइब डेम तेलेके एनी आपने डेफिनेशन जोए तो डायाफ्राम नीक सेती जाड़ाई 10 मीटर के बंदनी उच्छाइ कता उची होई तो तेने डायाफ्राम टाकार नो बंद कहे छे But if the thickness of the diaphragm exceeds the 10 मीटर or the height of the dame It is called zone type embankment dame परनतो जो डायाफ्राम नी जाड़ाई 10 मीटर के बंदनी उच्छाइ कता वदी जाए तो तेने जोन टैप नो इंबेक्मेंट डेम के वामा आवे छे तो थेंक्यू स्टुडेंट्स तीस इस ता टैपस ओफ थी अर्थन डेम तो विद्यात्थी मित्रो आजे आपड़े कंट्रक्शन ओफ दी ग्रेविटी डेम अने टैपस ओफ थी अर्थन डेम मा रोल फिल्डेम अने हाइडरोलिक फिल्डेम नी डिसकसन केरू अने समझ या थेंक्यू